हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में सीखेंगे हम ladies shirt बनाना, जिसके लिए हमने दो मीटर जॉर्जेट का फैब्रिक लिया है, दो मीटर ही हमने अस्तर लिया है सेंटून का। तो सबसे पहले बैक पार्ट कट करेंगे। लंबाई में हम इसे 26 इंच रखेंगे अपनी शर्ट को। अगर इससे आप कम ज़्यादा रखना चाहती हैं तो वो आप रख सकती हैं। अब यहाँ से कपड़े को टू फोल्ड करके और बराबर कर लेंगे। तो इसमें कॉलर लगाएंगे तो साढ़े सात इंच पे हम शोल्डर ले लेंगे और सात इंच पे आर्म होल लेके और ब्रेस्ट का चौथा हिस्सा और उसमें हम लगभग डेढ़ इंच ज़्यादा कपड़ा ले लेंगे और यहाँ से एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे इस तरीके से और हल्का सा कर्व दे देंगे। कमर वाली साइड से भी हमने डेढ़ इंच कम करके ले लिया है। यहाँ से गोलाई दे दी है तीन इंच पे खुली वाली साइड से और ऐसे गोलाई दे देंगे इस पर ताकि कोना ना निकले। आर्म होल की साइड भी गोलाई देंगे और कटिंग कर देंगे इसकी। अब फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे तो खुले पर्दे की तरफ से रखेंगे क्योंकि हमारे, हमारा इसमें डेढ़ इंच कपड़ा हमें ज़्यादा लेना है आगे वाले पार्ट में आई उसके बटन पट्टी के लिए और काज पट्टी के लिए। तो ध्यान रखें बैक पार्ट में नहीं लेना है, फ्रंट पार्ट में लेना है डेढ़ इंच कपड़ा ज़्यादा। और डेढ़ इंच कपड़ा निकाल के और जैसे इसकी कटिंग है ऐसे ही कटिंग कर लेनी है। डेढ़ इंच कपड़ा आपको आगे वाली साइड को रखना है जहाँ पे गला बनेगा। अब अस्तर के लिए भी हम सेम बिछा लेंगे कपड़े को और कटिंग कर देंगे इस पर इस तरीके से। अब हमने फ्रंट पार्ट को बिछा लिया है, फ्रंट पार्ट पे भी सेम कटिंग कर देंगे। अब बाजू की कटिंग करेंगे। आपको जितनी भी लंबाई में बाजू चाहिए, बाजू को हमने फोर फोल्ड करके बिछा लिया है। खुली वाली साइड से हमने तीन इंच पे निशान लगाना है, साढ़े आठ इंच चौड़ाई ली है और इसमें हमें ऐसे बाजू की शेप देते हुए हल्की सी ये मुझे जो स्लीव्स होती हैं मेगा स्लीव्स उस टाइप से बनानी है डिज़ाइन में, तो इसको हम इस तरह से कट कर लेंगे। तो इस स्लीव्स की भी कटिंग हो चुकी है। अभी हम अपना फ्रंट पार्ट तैयार करेंगे। इसको चारों तरफ से सिलाई कर देंगे। सेम दोनों पर्दों को सिलाई कर दिया है। अब जो डेढ़ इंच कपड़ा ज़्यादा लिया था उसको हम ऐसे मोड़ देंगे। दोनों साइड से मोड़ना है इसको। डेढ़ डेढ़ इंच जो जो ज़्यादा लिया था हमने।
अब हम बैक पार्ट को भी चारों तरफ से सिलाई कर लेंगे। अब फ्रंट पार्ट का हम इसमें इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर रख के पिन लगा देंगे एक दो यहाँ पे और गले की कटिंग करेंगे, या फिर आप सुई से, मशीन से कच्चा कर दीजिए एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करके, जितना हमारा काज में जाएगा ये, क्योंकि जब काज लगेंगे तो इतना पट्टी इसके ऊपर ओवरलैप होती है। यहाँ से बराबर कर लीजिए छोटे बड़े पार्ट को। अब इसमें हम कटिंग करेंगे गले की। तो सबसे पहले हम यहाँ से इसको वी ने वी शेप में हमने इसको कट कर लिया है। चौड़ाई में हमने तीन इंच लिया था और लंबाई में हमने इसको चार इंच लिया है और वी शेप में कट कर लिया है। दोनों का शोल्डर जोड़ दिया है। इसके आर्म होल पे भी सिलाई लगा देंगे। दोनों शोल्डरों पे सिलाई लगा दी है। अब इसमें हम बाजू जोड़ देंगे। बाजू को इस तरीके से रखेंगे उल्टा करके और पूरे में लगा देंगे। पूरे में लगाने के बाद और एक सिलाई हम बाहर की साइड भी लगा लेंगे ताकि ये जो जॉर्जेट का फैब्रिक है वो दिखे ना। ये देखिए इस तरीके से दोनों बाजुएं लगा ली हैं। नीचे से बॉटम को मोड़ दिया है मैंने लगभग आधा आधा इंच और बस इसमें हम फिटिंग करते हुए लाएंगे। अब नीचे तक आपको जितनी भी लूज फिटिंग चाहिए उस हिसाब से आप इसकी फिटिंग कर लीजिए। तो मैं नीचे बॉटम तक इसकी फिटिंग करूँगी दोनों साइड से। और अब उसके बाद हमने इसको उधेड़ लिया है। अब हम नीचे से बॉटम को भी मोड़ देंगे एक एक इंच के बराबर। जो मैंने उसके काज पट्टी के ऊपर सिलाई लगाई थी वो निकाल दी है। तो इसको डबल में मोड़ेंगे, पहले एक बार मोड़ देंगे फिर एक बार और मोड़ेंगे। उससे क्या होगा कि इसे फिनिशिंग रहेगी इसमें। तो दोनों साइड से मोड़ देंगे। तो देखिए मोड़ दी है। अब इसमें हम कॉलर लगा देंगे। तो कॉलर के लिए हम इसको, हमने एक सीधी पट्टी ले ली है जिसकी चौड़ाई हमने बाईस इंच ली है, लंबाई हमने साढ़े चार इंच ली है। अभी हम क्या करेंगे कि इसको नाप के एक सीधा ही रख लेंगे। जितना हमारा इसका लंबाई है कॉलर की उतनी ही बड़ी हमने पट्टी ले ली है नाप की। इसको हम सीधी साइड को उल्टा करके रख रहे हैं। ये देख लीजिए आप, सीधी साइड को इस पट्टी को उल्टा करके रख रहे हैं। और जो एक्स्ट्रा पट्टी होगी उसे आप कट कर लीजिए या फिर आप इतनी ही लीजिए नाप के जितना आपका कॉलर बैठ रहा है। अभी हम क्या करेंगे कि पहले इसको यहाँ से मोड़ देंगे इस तरीके से। यहाँ से हमने थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा निकाल दिया था, आधा इंच। आधा इंच हमारा दूसरी साइड है, उसको भी सेम ऐसे ही मोड़ देंगे। तो ये मोड़ दिया। अब हम इस साइड से भी मोड़ देंगे। अगर ज़्यादा लगे कपड़ा तो आप थोड़ा थोड़ा ऐसे कट कर लीजिए।
तो यहाँ से भी हम सेम ऐसे ही मोड़ेंगे इसको। तो ये मैंने मोड़ दिया है। अभी हम क्या करेंगे, इस फैब्रिक को ऊपर लाते हुए और यहाँ पे ऐसे सिलाई कर देंगे। पूरे ही कॉलर को हम इस तरीके से सिलाई कर लेंगे। तो बहुत इजी है कॉलर लगाना। तो ये कॉलर हमारा लग गया है। अब इसमें हम काज और बटन कर लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने काज और बटन लगा लिए हैं। ये शर्ट बन के हमारी रेडी है। आप देख ही सकती हैं कितनी फिटिंग में बनी है और कितना अच्छा इसका लुक आ रहा है। अगर आपको अच्छा लगे वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।